जोहार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पर आप सबों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम khortha भाषा व्याकरण क्लास सिक्स का भाग टू देखेंगे। फ्रेंड्स, पहले वीडियो में हमने वर्तमान काल को देखा था और जो काल के बेसिक बातें थीं उस पर चर्चा किए थे, साथ ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी देखे थे। आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम भूतकाल देखेंगे और अगर काल के नज़रिए से देखिएगा तो भूतकाल सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना है। फ्रेंड्स, बहुत से स्टूडेंट्स के मैं कमेंट्स देखता हूँ कि काल थोड़ा उन्हें कॉम्प्लिकेटेड लगता है। तो फ्रेंड्स, इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन है फ्रेंड्स, जो चीज़ आपको कॉम्प्लिकेटेड लगता है उसे बार बार पढ़िए। जस्ट लाइक खोरठा में काल ले लें, कारक ले लें, समास ले लें, अगर आप यहाँ बार बार चीज़ों को नहीं देखेंगे, बार बार नहीं पढ़ेंगे तो ऑब्वियसली आपके क्वेश्चंस गलत हो जाएंगे। दूसरी बड़ी बात, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कीजिए। तो काल के मामले में मैं कहूँगा कि YouTube पे आपको जितने वीडियो दिखते हैं काल के, खोरठा वाले जो थोड़े अच्छे हैं, उसे आप देखिए। ज़्यादा समय नहीं लगता, दस मिनट पाँच मिनट लगता है। हर वीकली वीक में बार बार उसे देखिए। I hope कि आपके एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाले हैं। दूसरी बड़ी बात कि जो काल से क्वेश्चन आते हैं वो उतने डिफिकल्ट नहीं आते हैं, लेकिन फिर भी हमें हर मतलब डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस के लिए भी तैयार रहने। तो चलिए इन सब चीज़ों को ही ध्यान में रखते हुए हम आज भूतकाल को देखेंगे। फ्रेंड्स, काल के बारे में मैं पहले वीडियो में डिस्कस किया था कि क्रिया के जिस रूप से किसी कार्य के होने का समय का पता चले या समय का बोध हो, उसे क्या कहते हैं? काल कहते हैं। काल फ्रेंड्स जनरली समय से रिलेटेड है। अगर आप देखें तो समय को तीन भाग में यहाँ पे बांट दिया गया है। यह वर्तमान काल है, मतलब जो अभी कोई काम हो रहा है या अभी जो हुआ है वह वर्तमान काल है। उससे पहले जो जो बीत गया वो भूतकाल है, और जो भविष्य में होने वाला जिससे पता चले, मतलब भविष्य में होने वाले घटना को हम क्या कह सकते हैं, तो भविष्य काल कह सकते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें आप बचपन की क्लासेस मतलब सिक्स सेवन एट नाइन में लोग पढ़ते हैं। तो ये हुआ काल के बारे में। फिलहाल हमें एग्ज़ाम ओरिएंटेड कंटेंट देखने हैं, क्योंकि फ्रेंड्स जो एग्ज़ाम में सिलेक्शन होता है वहाँ पे खूब कठिन परिश्रम, सिर्फ कठिन परिश्रम नहीं चाहिए, थोड़ा सा तो स्मार्ट आपको बनना पड़ेगा। मतलब मुझे सिर्फ इतना क्लेवर बनना है कि मुझे कैसे मार्क्स स्कोर करने, कैसे फुल मार्क्स स्कोर करने, उस पर फोकस करना है। बाकी ज्ञाता तो बनेंगे धीरे धीरे। ज्ञाता बनने के लिए लोग पीएचडी करते हैं, हम तरह तरह के कोर्सेज करते हैं, समय लगा देते हैं, पर फिलहाल हमें क्या करने हैं, मार्क्स स्कोर करने हैं, ठीक है। चलिए एक बात और मैं, ये इंपॉर्टेंट है, वर्तमान काल का बोधक प्रत्यय। जनरली क्या होता है कि कोई भी क्रिया जो होता है वह दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, धातु प्लस प्रत्यय, ठीक है। तो जैसे पढ़ना एक क्रिया है तो इसमें क्या होगा, पढ़ क्या है, पढ़ क्या है? धातु है, और इसमें ना जुड़ गया तो ये क्या हो गया? पढ़ना। ये प्रत्यय जुड़ गया तो ये क्या बन गया? आ, क्रिया बन गया, ठीक है। उसी तरह खा क्या है? धातु है, इसमें ना जुड़ गया तो खाना क्या बन गया? क्रिया बन गया, ठीक है। तो इसी तरह वर्तमान काल बोधक प्रत्यय मतलब क्या लास्ट में लगा रहे कि हम समझेंगे कि ये वर्तमान काल का सेंटेंस है। तो अगर लास्ट में अ ओ लगा रहे तो वह वर्तमान काल का वाक्य है, और अगर लास्ट में ल लगा रहे मतलब मूल क्रिया में या सहायक क्रिया दोनों में अगर ल लगा है तो वह भूतकाल का सेंटेंस है, ठीक है। यहाँ से आसानी से समझ सकते हैं। और अगर भविष्य काल का बात करें तो ब और त अगर मूल धातु के साथ अगर लगा है प्रत्यय के रूप में तो वह क्या कहलाएगा? भविष्य काल का सेंटेंस हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें जो आपको ध्यान रखना चाहिए, यहाँ से इजीली आप क्वेश्चन को पकड़ सकते हैं कि किस सेक्शन किस टेंस का है, ठीक है। बाकी ये मैं वर्तमान काल बता रखा था, आज हम लोग भूतकाल पे चर्चा करेंगे। तो भूतकाल क्या है? वेरी सिंपल, क्रिया के वैसन रूप जेकर से बीतल समय के बोध हो है तकरा भूतकाल कहल जाए। मतलब क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का बोध हो उसे भूतकाल कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, भूतकाल के कितने भेद हैं, ठीक है। सुनने में आसान लगता है लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, यही इंपॉर्टेंट है। तो भूतकाल के कितने भेद हैं? छह हैं। कौन कौन से भेद हैं? तो सामान्य भूतकाल, आसन्न भूतकाल, पूरा भूतकाल, इसे नजदीकी भूतकाल भी कहते हैं, अधपूर्वा भूतकाल, सकाहा संदिग्ध भूतकाल और हेतु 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 मद भूतकाल। तो एक एक करके सबका डिफिनेशन देखेंगे, बहुत सरल है, सिंपल है, आप इजीली समझ जाएंगे, ठीक है। पहला है फ्रेंड सामान्य भूतकाल। क्रिया जोन रूप से कोनो काम के भूतकालिक कोनो खास समय होवे समय में होवे के पता ना चलो है। मैंने मतलब यह हुआ कि कोनो कार्य के बीतल समय में सामान्य रूप से सिराइल होने का बोध हो, मतलब सामान्य रूप से कार्य खत्म हुआ यह पता चले, मतलब किसी खास समय में खत्म हुआ यह पता ना चले, वह क्या कहलाता है? सामान्य भूतकाल। चलिए थोड़ा एग्जाम्पल देखते हैं और क्लियर हो जाएगा। जैसे मैं हम पढ़ लूँ, मैं मतलब पढ़ा, मतलब पता नहीं चल रहा ना मैं कब पढ़ा, लेकिन हाँ पढ़ा, ल लगा हुआ है, पढ़ लो है, मतलब बीत पीछे, मतलब भूतकाल में ही पढ़ा हूँ, मतलब ये भूतकाल का ही सेंटेंस है, यह क्लियर है। तो जिससे मतलब समय का पता ना चले वह क्या कहलाएगा? तो सामान्य भूतकाल, ठीक है। सुनने में ही सामान्य लग रहा है। तो ये देखिए प्रथम पुरुष, मतलब ये तो थोड़ा आप लोग जानते ही होंगे। प्रथम पुरुष क्या है? जब खुद के बारे में बात हो, अपने बारे में बात हो, अगर सिंगल तो क्या होता है? एक वचन। हाँ, प्रथम पुरुष एक वचन। प्रथम पुरुष बहुवचन क्या होता है कि जब हम लोग खुद के बारे में बात करते हैं लेकिन खुद में हम लोग क्या होते हैं, दो तीन एक से अधिक लोग होते हैं, तो वह कहलाता है बहुवचन। मध्यम पुरुष बस किसी सामने वाले के बारे में बात हो तो क्या कहलाएगा? एक बंदे के बारे में बात होगा तो मध्यम पुरुष एक वचन, और सामने वाले एक से अधिक बंदों के बारे में बात हो रहा है तो मध्यम पुरुष बहुवचन। अन्य पुरुष का बात करें तो कोई दो लोग हैं आमने सामने लेकिन किसी तीसरे का बात हो रहा है, तो अगर सिंगल तीसरे का बात हो रहा है तो अन्य पुरुष एक वचन, और अगर बहुत सारे लोगों का बात हो रहा है तो अन्य पुरुष बहुवचन, ठीक है। ये बेसिक कंसेप्ट है, लोग जानते हैं। तो प्रथम पुरुष जब हम पढ़ लो, सिंपली एग्जाम्पल देख लीजिए, हम इन पढ़ ली, तो ही पढ़ ले, तोहिन पढ़ला या पढ़ लहें, वो पढ़ ले या ओखिन पढ़ला। तो ये हो गया अन्य पुरुष में ऊ, तीसरा का बात हो रहा है ना, ऊ पढ़ ले।
ओखिन पढ़ला, ठीक है। तो ल लगा हुआ है ना, देखिए पढ़ के साथ ल लगा हुआ है, मतलब भूतकाल का सेंटेंस है। देखिए आपको एक वचन, मध्यम पुरुष, बहुवचन इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा अगर वो पूछ सकता है आपको एक, मतलब एक सेंटेंस दे देगा और पूछेगा कि यह कौन सा भूतकाल है, आपको बताना है छः में से। तो अगर आप छः को अगर समझ के रखें, अच्छे से समझ रखें, तो आप इजीली बता पाएंगे, ठीक है। चलिए दूसरा है फ्रेंड्स, आसन या नजीके या टटका टटकी भूतकाल। मतलब यहाँ पे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कभी तुरंत कार्य खत्म हुआ है, मतलब क्रिया के जोन रूप से पता चलो है कि कोई काम एखने सिरायल है, मतलब नज़दीक में खत्म हुआ है, ओकरा आसन या टटका टटकी भूतकाल कहल जाए। एग्जाम्पल देखिए, प्रथम पुरुष एक वचन का अगर हम वाक्य देखेंगे तो हम पढ़ले हों, मतलब लग रहा है ना। फिर देखिए आप, हम और आप जो खोरठा बोलते हैं उन्हें थोड़ा सा मतलब आसानी होगा समझने में कि वो बार बार इन सेंटेंस का यूज करते हैं, तो थोड़ा सा अगर उन सेंटेंस पे गौर करेंगे तो आप थोड़े से अगर रूल्स रेगुलेशन जानते हैं तो ईजिली जज कर पाएंगे कि सेंटेंस कौन सा मतलब काल का है, ठीक है, या काल के किस रूप का सेंटेंस है, ठीक है। तो हम पढ़ले हों मतलब अभी भी खत्म होने का बोध हो रहा है। कमल पुस्तक पढ़ल है, मतलब कमल अभी तुरंत तुरंत पुस्तक पढ़ा है, अभी ही खत्म हुआ है, ठीक है। बहुवचन में हम, हामिन पढ़ले ही या हिये या तोय पढ़ले हैं, मध्यम पुरुष में तोहिन पढ़ले हा बहुवचन। अन्य पुरुष की बात करें तो वो पढ़ले हे, मतलब तुरंत का बात हो रहा है, ओखिन पढ़ले हथी या हथीन। अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो don't worry, मैं क्या बोला, बार बार पढ़िए, बार बार देखिए, ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, यकीन मानिए क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बाकी नहीं होगा तो मैं दोबारा चीज़ों को बताने का प्रयास करूंगा, एक एक सेंटेंस का एक एक मतलब काल के भेद को मैं शॉर्ट वीडियोस के रूप में बना दूंगा, ताकि आप बार बार मतलब आपका रिवीजन भी होता रहे, ठीक है। तीसरा है फ्रेंड्स, पूरा भूतकाल। क्रिया के जोन रूप से ई पता चलो है कि काम बहुते पहले सिरायल है, मतलब पता चलता है कि बहुत पहले काम खत्म हो चुका है, मतलब एक तरह से देखें समय का यहाँ पे पता चलेगा, ठीक है, सेंटेंस में भी पता चलेगा। वो पूर्ण या पूरा भूतकाल कहा है, जैसन उ गेल हल, हल है या हले या रहे, इस तरह से, ठीक है। जैसे मैं एक वचन, प्रथम पुरुष एक वचन का अगर सेंटेंस देखें, हमें पढ़ले हलों, मतलब समझ रहे ना, हमें पढ़, हमें पढ़ले हलों, ये हलों से बोध हो रहा है क्या, बहुत पहले काम हुआ है, ठीक है। या हमीन पढ़ले हली, इसी तरह हमीन पढ़ले हलों, तोय पढ़ले हलें, तोहिन पढ़ले हलों। और यहाँ पे देखिए रहें भी और रहों से भी इसको वर्तमान सम, नहीं समझ लीजिएगा, थोड़ा सा सेंस समझना है कि तोय पढ़ले रहें, मतलब रहें क्या, हलों वाला ही सेंस हो रहा है, हले वाला ही सेंस हो रहा है, पुराने समय का बात हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा, पूरा भूतकाल कहलाएगा, ठीक है। और इसी तरह अन्य पुरुष में क्या होगा, पढ़ले हले, मतलब ऊ केवल ऊ लग जाएगा, ओखिन लग जाएगा, ठीक है, कोई ज़्यादा परिवर्तन आता नहीं, ठीक है। बाकी थोड़ा सा यहाँ पे एक मतलब ऐसा नहीं पूछना चाहिए एग्जाम में कि सेंटेंस एरर पूछ लेगी कौन सा सेंटेंस सही है, तो अगर ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होगा, लेकिन उसके भी प्रैक्टिस हम लोग करेंगे, उसके भी क्लासेस वगैरह हम लोग कर लेंगे, ठीक है। चौथा जो भेद है भूतकाल का वह है अधपूर्वा या अपूर्ण भूतकाल। जोन क्रिया रूप से ई पता चलो है कि बीतल पहरे काम तो शुरू हेल मगर सिरायल या निंघरल, निंघरल समझते हो ना, बहुत लोग यूज करते होंगे, निंघरल की नाय मतलब खत्म होना, बातें पता नाय चलो है तकरा अधपूर्वा या अपूर्ण भूतकाल कहा जाता है। मतलब कोई काम शुरू हुआ और उस सेंटेंस में पता ही नहीं चले, पता नहीं ये खत्म हुआ या चल ही रहा है या क्या हुआ, तो उसे क्या कहते हैं, अधपूर्वा भूतकाल कहते हैं। एग्जाम्पल से देखिए, हम पढ़ रहल हल, मतलब वो पढ़ रहा था ये तो क्लियर है, लेकिन पढ़ना छोड़ा, खत्म हुआ या नहीं हुआ यह पता नहीं चल रहा है, तो यह क्या कहलाएगा, अधपूर्वा भूतकाल। हमिन पढ़ या पढ़ रहल हली, तोय पढ़ रहल हले, मतलब नहीं कंटिन्यूअस टेंस का मतलब जा रहा हूँ, जा रही है, इस तरह का यहाँ पे बोध हो रहा है रहल से, ठीक है। तोहिन पढ़ रहल हली मतलब पढ़ के साथ साथ यहाँ पे सहायक क्रिया में ल लगा हुआ है, तो वह क्या कहलाएगा, तोहिन पढ़ रहल हली। ये क्या कौन सा सेंटेंस, मतलब ये भूतकाल का कौन सा भेद है, तो अधपूर्वा भूतकाल, ठीक है। उसी तरह उत्तम पुरुष या अन्य पुरुष में ऊ पढ़ रहल हल, ओखिन पढ़ रहल हला। जनरली बोलते हैं कि हम गए थे तो वो पढ़ रहा, वो पढ़ रहल हल। अब पता नहीं हम आ गए तो पता नहीं चला कि वो पढ़ ही रहा है या फिर पढ़ना छोड़ा या अभी तक पढ़ ही रहा है, यह पता नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे क्या हो गया, यह अधपूर्वा भूतकाल, ठीक है। आगे भूतकाल का जो पांचवा भेद है फ्रेंड्स वह है सकाहा या संदिग्ध भूतकाल। जनरली लोग अधपूर्वा भूतकाल से इसमें कंफ्यूज होते हैं, लेकिन बिल्कुल नहीं होना है, क्योंकि अधपूर्वा में क्या होता है कि यह कंफर्म होता है कि काम शुरू हुआ लेकिन खत्म हुआ या नहीं हुआ वह पता नहीं चलता है। लेकिन संदिग्ध में क्या है, काम ही संदिग्ध होता है कि काम हुआ या ना हुआ, मतलब भूतकाल में कुछ हुआ लेकिन काम में ही संदिग्ध है, तो वह क्या है, सकाहा या संदिग्ध भूतकाल है। चलिए डेफिनेशन देखते हैं। जोन क्रिया से बीतल पहरे काम होवे के शंका या संदेह होवे है, यानी काम भेल कि नाय का पता ना चले है, ओकरा सकाहा या संदिग्ध भूतकाल कहल जाए। चलिए एग्जाम्पल से देखते हैं। हम पढ़ले हवब, मतलब पढ़ले यहाँ पे संदेह है, हवब से ही पता चल रहा है कि संदेह है, हबे से ही पता चल रहा है संदेह है। जनरली गांव वगैरह हम लोग बात करते थे तो आप याद करेंगे, अगर देखेंगे तो ऐसे सेंटेंसेस यूज होते हैं। जनरली अगर कोई क्रिकेट मैच खेलने गया, किसी के घर वाले ने पूछ दिया कि हाँ सो फलना को या सचिन को देख ले हली, तो हम लोग बोलते थे अरे पता नहीं देख ले होबब, तो इस तरह से बोलते थे कि तो क्या होता था यहाँ पे क्या है, तो यह भूतकाल का कौन सा भेद में आ जाएगा, तो सकाहा या संदिग्ध भूतकाल में, ठीक है। इस तरह से समझिए, आप आसानी से आंसर कर लेंगे, ठीक है। ऊ पढ़ले हतै, ये अन्य पुरुष का एक वचन में आ जाएगा। उसी तरह बहुवचन में हमिन पढ़ले हवब, तोहिन पढ़ले हबा या ओखिन पढ़ले हथा या हथ हबथिन। तो ये हबथिन जनरली आदर सूचक इस तरह से यूज होता है, तो जनरली यही यूज होता है, ठीक है। तो ये क्लियर है सकाहा संदिग्ध भूतकाल, I hope कि आपको समझ में आ गया। छठा जो है फ्रेंड्स और अंतिम है, यह तो काफ़ी आसान है, इसमें अगर आप एक बार ध्यान से पढ़ लेंगे तो ईजिली आंसर कर पाएंगे। ढेसाहा या हेतु हेतु मद भूतकाल, ठीक है। एकर में दू कामे क्रिया रहो है एक काम कर और एक परिणाम कर, लेकिन साथे शर्त रहो है, यदि पहल का कार्य हुआ होता तो दूसरा कार्य संपन्न होता, परंतु भूतकाल में क्रिया होता ही नहीं है, ठीक है। तो ऐसे चलिए इसे एग्जाम्पल समझते हैं। मतलब कि अगर तुम पढ़े होते तो कलेक्टर बन गए होते, ये सेंटेंस को चलिए इसे और थोड़ा सा यहाँ से समझते हैं। प्रथम पुरुष, जोदी हम पढ़ले रहतला तो नौकरी भेल रहतले, मतलब दोनों बात भूतकाल में हो रहा है कि अगर वह भूतकाल में पढ़ा रहता तो नौकरी हुआ रहा होता, अगर वह दौड़ने का प्रैक्टिस किया होता तो दरोगा बना रहता। कई लोग छंट गए थे नहीं दौड़ने की वजह से। तो ये एक सेंटेंस क्या है, एग्जाम्पल है हेतु हेतु मद भूतकाल का, ठीक है। बाकी मध्यम पुरुष में देख लीजिए, जोदी तोई, हम के जगह पे तोई हो जाएगा, हमिन हो जाएगा, हम की जगह पे हमिन हो जाएगा बहुवचन में, तोहिन हो जाएगा और ऊ हो जाएगा, बाकी तो सेंटेंस सेम ही रहेगा, ठीक है। और ओखिन हो जाएगा, ठीक है, रहलत हो जाएगा, ठीक है, और रहले हो गया। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं हेतु हेतु मद भूतकाल। बाकी हम लोग नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखेंगे जहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा कंसेप्ट, कंसेप्ट को क्लियर करते चलेंगे। कुछ ये भविष्य काल है, नेक्स्ट क्लास में मैं भविष्य काल बता दूंगा, एक छोटा सा पाँच छः मिनट का वीडियो आएगा, दस मिनट का मान लीजिए, वहाँ से आप वो मैं भविष्य काल बता दूंगा। भूतकाल के बारे में कुछ नोट है कि भूतकाल की क्रिया चाहे सहायक क्रिया संगे ल प्रत्यय लगा के भूतकाल बनवल जा है। जैसे पढ़ल रहे ल लगा हुआ है, कहो हले ल लगा हुआ है, ठीक है। तो ल प्रत्यय से हम पता कर सकते हैं वो भूतकाल का सेंटेंस है। सहायक क्रिया का रूप मैं इस तरह से मतलब शॉर्ट में बना दिया हूँ। जनरली मुझे नहीं लगता इससे कुछ विशेष बेनिफिट होगा, लेकिन फिर भी एक सरसरी नज़र से देखने के लिए ठीक है। हाँ, यहाँ से है सामान्य भूतकाल से, तो लास्ट में क्या रहता है, लो ली, इस तरह से लहें ला रहता है। आसन या नजीके भूतकाल के साथ ल और हो होता है, ल और ही होता है, ठीक है। ये थोड़ा रटने टाइप का हो जाएगा, इससे बढ़िया है कि आप बार बार वीडियोस देखिए, बार बार क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, उसी से हो जाएगा। ल हली अधपूर्वा ल हलो, सकाहा क्या होगा, हवब। देखिए यहाँ से सकाहा तो पता चल जाएगा। हेतु हेतु मद तलो या तली, मतलब पढ़तलो तो ऐसा होतली, ठीक है, इस तरह से। बाकी उसके अलावा कुछ क्वेश्चन थे, मैं वर्तमान काल वाले करवा रखा था, एक बार फिर से आप देख लीजिए। हम खाए रहल ही वाई के कौन काल के प्रयोग हेल है, तो यह तत्कालीन वर्तमान काल का है, मैं पिछले वीडियो में बताया था। चलिए हम लोग भूतकाल वाले क्वेश्चन देख लेते हैं। दीनमणि जी के मते खोरठा साहित्य कई गो काल विभाजन करल गेल है, यह इंपॉर्टेंट है। तो काल के क्या आते हैं, हर जगह तीन ही तो भेद होते हैं, ठीक है। और यह भविष्य काल का क्वेश्चन है, भविष्य काल का क्वेश्चन है। और ए के झा के मते, ए के झा जी के मते बीतल भूतकाल के कई गो भेद है, तो ठीक है। जो झा जी का बुक है वो बहुत अच्छा है, वहाँ से क्वेश्चन क्या होते हैं, वो थोड़ा ऑथेंटिक बुक हो जाता है, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने के खोरठा साहित्य सैद्धांतिक व्याकरण जो है ए के झा सर का, तो वहाँ उसको पढ़िए बार बार। अगर आपके पास बुक नहीं है तो बेहिचक ले लीजिए, उसके एग्जाम्पल देखें, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है। तो इसके अनुसार छह भेद होता है, इम्पोर्ट इम्पॉर्टेंट है और आसान भी है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं भूतकाल के और कुछ क्वेश्चन है क्या। बाकी मैं अलग से वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाऊंगा, ठीक है।
ये भी नहीं है। गजाधर महतो प्रभाकर जी के मते वर्तमान काल के कई भेद है, तो तीन है, ये तो ठीक है। भूतकाल बनवे खातिर मूल क्रिया के साथ क्या जोड़ा जाता है, तो ल जोड़ा जाता है, ठीक है, यह जान लीजिए। बी, हाँ देखिए, संरंची पेठिया गेल है, गेल है, ठीक है, मतलब क्या बोध हो रहा है कि तुरंत गई है, अभी गई है, ठीक है, तट, मतलब टटका का बोध हो रहा है, ठीक है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, टटका टटकी या आसन भूतकाल, ठीक है। उसी तरह ये कुछ प्रश्न थे जितने इंपॉर्टेंट हो सकते थे। प्रीवियस ईयर में तो एक दो ही क्वेश्चन पूछे गए, ज़्यादा खोरठा से, काल से पूछा नहीं गया, लेकिन I hope कि JSSC CGL में पूछा जाए, ठीक है। सेट वगैरह में आप देख रहे होंगे तो देखिए खोरठा में अगर आपने 95 स्कोर नहीं किया तो फिर बेकार है पढ़ना। कोशिश कीजिए 95 स्कोर किया जाए, क्योंकि मैं जनरली देखता हूँ Study4Goals ऐप पे जो 50 फुल लेंथ टेस्ट है उसमें जो टेस्ट लगाते हैं उसमें कई बच्चे ऐसे हैं, रैंक जब मैं चेक करता हूँ तो कई बच्चे ऐसे हैं जो 95 प्लस क्वेश्चन सही कर रहे हैं। तो आपको I hope कि इतना समय मिल गया, इतना अच्छे से पढ़ाया जा रहा है, तो इतने स्कोर तो बनते हैं भाई, ठीक है, क्योंकि यहाँ सिलेबस फिक्स है तो क्वेश्चन तो इतने आसानी से आप कर सकते हैं। और I hope कि मार्केट में जितने क्वेश्चन जिस लेवल के हैं उससे भी ईजी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। तो फ्रेंड्स यह था आज का वीडियो का भूतकाल का, और बाकी इसके अलावा हम भविष्य काल देख लेंगे और then हम एक वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन का सीरीज लाएंगे या फिर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टाइप में हम जब क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ पे भी भूतकाल को देखेंगे। इसके अलावा बता दूं फ्रेंड्स कि खोरठा के Daily Quiz होता है हमारे Telegram Channel पे, तो उस Telegram Channel का लिंक मैं कमेंट बॉक्स में भी डाल दे रहा हूँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दे रहा हूँ, आप Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए। और किसी कारणवश कुछ इश्यूज हो गए थे हमारे पुराने Telegram Channel पे, तो दोबारा बना और 1000 प्लस लोगों ने ज्वाइन कर लिया और काफ़ी अच्छे से वो 25 क्वेश्चन का पर डे क्या होता है प्रैक्टिस होता है क्विज का, तो वहाँ से कर सकते हैं। जनरली 4 दिन का अगर क्विज को आप मिला देंगे तो एक फुल लेंथ सेट हो जाता है, तो इस तरह से डबल फायदे हो रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा झारखंड सामान्य ज्ञान का अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो Study4Goals ऐप डाउनलोड कर लीजिए और यहाँ पे अच्छे से झारखंड जीके प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स खोरठा में पढ़ना तो जितना ज़रूरी है उससे ज़्यादा ज़रूरी फ्रेंड्स कि अगर आपने पढ़ रखा है तो ज़्यादा ज़रूरी कि प्रैक्टिस किए जाए, तब पता चलता है कि हाँ कौन सा सेक्शन है जो आपका मतलब जहाँ पे मार्क्स कट जा रहे हैं, ठीक है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमने Study4Goals ऐप पे 50 खोरठा फुल लेंथ टेस्ट का एक कोर्स बना रखा है, पेपर 2, जो कि JSSC CGL, नगरपालिका सेवा संवर्ग और JSSC CGL विशिष्ट योग्यता, तीनों का सिलेबस सेम है, उसके लिए तैयार किया गया। इसमें 50 फुल लेंथ टेस्ट के अलावा फ्रेंड्स जो विगत वर्ष के आज तक के पेपर्स हैं वो सारे ऐड किए गए हैं और 200 प्लस टॉपिक वाइज सेक्शनल टेस्ट है। तो इवन कह सकते हैं 10,000 प्लस क्वेश्चन यहाँ पे अवेलेबल है इस कोर्स में, जो कि एक मिनिमम प्राइस पे है, तो आप इससे ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी वीडियोस वगैरह आपको YouTube पे तो फ्री में ही मिलते रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स ये हाँ ये खोरठा का जो बहुत से ये मैं जनरली इसमें मैं इंटरेस्ट नहीं लेता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा सा Study4Goals को भी परेशानी हो जाता है, बुकलेट है उसे पार्सल करने में। तो कई स्टूडेंट्स का रिक्वेस्ट था, उसको ध्यान में रखते हुए हमने यह नोट्स बना दिया। यह 1250 लगभग 1250 पन्नों का हमारा खोरठा का जो नोट्स है, हैंड रिटन नोट्स है, वह स्टूडेंट्स क्या हो रहा था, पीडीएफ में पढ़ने में असुविधा हो रहा था, तो हमने उनकी सुविधा के लिए बना दिया। तो यहाँ पे क्या है कि ऐप पे ही आप ऑर्डर कर सकते हैं इसे, और आपको hard copy free home delivery होगा, घर तक पहुँचा दिया जाएगा, 3 से 4 दिनों में पहुँच जाता है। और सॉफ्ट कॉपी जो है इसका, सॉफ्ट कॉपी जो है वह ऐप पे अवेलेबल रहता है, क्योंकि कई बार कंटेंट कुछ बचे होते हैं तो हम वहाँ पे भी अपडेट करते हैं, तो उसे बाद में भी आप वहाँ से प्रिंट निकाल सकते हैं जो बचे हुए कंटेंट है, ठीक है। तो आप इसमें कलेक्शन ऑफ 7 बुकलेट है और ये 1250 पेजेस का है, तो आप यहाँ पर रेगुलर अपडेट भी मिलेगा। थोड़ा सा ये इससे कम पॉसिबल ही नहीं था, क्योंकि ज़ेरॉक्स वगैरह का दर ही ये है कि और कुरियर चार्जेस ये हैं कि इससे कम नहीं जा सकते हैं, तो फिर दिक्कत हो जाएगा। बाकी अगर आपने Study4Goals के 499 वाले कोर्स ले रखा है तो इसे लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जिन्हें खूब एकदम शौक है कि मैं मोबाइल में नहीं पढ़ सकता तो उनके लिए सुविधा के लिए बना दिया गया। बाकी ये complete Khortha course Study4Goals app पे अवेलेबल है, जिसे सबसे ज़्यादा पसंद भी किया गया है। यहाँ पे आपको 200 प्लस वीडियो लेक्चर, 150 प्लस हैंड रिटन नोट्स, 200 प्लस मॉक टेस्ट, और ये ओवरऑल है, ठीक है, 15 प्लस फुल लेंथ टेस्ट भी इसमें है, ठीक है। तो यह इसमें काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं, इससे अगर आपने अभी तक नहीं जुड़े हैं तो इससे जुड़ सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर आपको हमारे कंटेंट अच्छे लग रहे हैं तो Study4Goals को लाइक कीजिए और वीडियो को लाइक किया कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर भी किया कीजिए। बाकी मैं हर दिन रिपीट करता हूँ कि फ्रेंड्स, सक्सेस का ना कोई शॉर्टकट नहीं होता है, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करते हुए ना हार्ड वर्क करना ही पड़ता है। अगर आप ऐसा करते हैं एक खास इंटरवल ऑफ टाइम में, मतलब एक लंबे समय तक, 3 महीना भी लंबा ही होता है JSSC के लिए, तो अगर 3 से 6 महीना आप मन से पढ़ते हैं तो आपको कोई भी सिलेक्शन से नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो अभी कहते हैं पीक आवर कह सकते हैं कि अभी बड़ा क्रूशियल समय है, अभी जितना ज़्यादा हो सके पढ़िए, जितना ज़्यादा हो सके रिवीजन कीजिए। I hope कि आपका सिलेक्शन होगा Study4Goals का, और मेरा बेस्ट विशेज़ है। तो फ्रेंड्स मैं फिर मिलूँगा भविष्य काल की वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ाई जारी रखिए। तो friends all the best for your upcoming exams and for your preparation. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।